आपने कभी कुकिंग करते वक्त खुद या अपनी मम्मा को देखा होगा कि वो जब वो मसाले रखती हैं, नमक, मिर्च और डिफरेंट किस्म के अदर गरम मसाला होगा या कोई भी पीसे हुए मसाले, तो वो ऐसे प्लेट में सजाती हैं जैसे उन दो मसालों का सेपरेशन भी पता चल सके और ये भी हो कि इन इनको इकट्ठे डालना और उनकी बाउंड्री भी आपस में मैच हो रही होती है। और इसी मिसाल को मद्देनज़र रखते हुए अब हम नेक्स्ट एल्गोरिथम की तरफ मूव कर रहे हैं which is called as support vector machines. ये support vector machine आप ऐसे ही समझ लें कि दो मसालों में अगर मैंने फ़र्क करना है कि कहाँ से कौन सी ऐसी बाउंड्री है, कौन सी ऐसी बाउंड्री वाल है या कौन सी ऐसी एक लाइन है जो नमक और मिर्च के अंदर फ़र्क कर रही है, ठीक है। सो इसी मिसाल को मद्देनज़र रखते हुए let's move on our screen. अब यहाँ पे अगर आप गौर करें, जो भी मैं आपको एग्जांपल दे के हटाऊँ, हमारे पास से फॉर एग्जांपल एक इस तरीके से ढेरी लगी होती है नमक की, ठीक है, ये हमें पता है, हम इसे कह देते हैं कि ये सॉल्ट है, ठीक है। और दूसरी ढेरी हमारी लगी होती है इस तरीके से मिर्च की, तो मैं इसको सिंपली चिली कह देता हूँ, चिली पाउडर, चिली पाउडर, ठीक है। इसी तरीके से हमारे पास हो सकता है कोई सूखा धनिया भी पड़ा हो and there are many other things, ठीक है। और आपको पता है कि जब हम इनको सेपरेट रख तो देते हैं इकट्ठे, लेकिन सेपरेट करना अक्सर औकात हमें मुश्किल हो जाता है। सो, अगर हम इस तरह के डेटा को सेपरेट करना चाहें then we can use a technique called support vector machines, जो क्या करते हैं बेसिकली support vector machines, ये ऐसा सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है या एल्गोरिथम है जो क्या करता है, इसको बाय the way हम svm बोलते हैं, आपने बड़ी दफ़ा नाम सुना होगा support vector machine. अगर आप चेक करें, मशीन तो ज़ाहिर बात है machine learning से आ गया, सपोर्ट का मतलब ऐसा ऐसी चीज़ जो आपको सपोर्ट करे टू क्लासीफाई और to find a number और to do some other task. लेकिन साथ में वेक्टर क्यों हमें बताया गया ये मैं अभी आपको समझाता हूँ। मेरे पास यहाँ पे एक प्लॉट है, अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लगा देता हूँ। से फॉर एग्जांपल ये मेरे पास हैं जी रेड पॉइंट्स, ठीक है, और ये हैं मेरे पास येलो पॉइंट्स, ठीक है। आपने देखा होगा कि ये पॉइंट्स आपस में एक दूसरे के साथ मिले हुए हैं। अब support vector machine क्या करती है, बेसिकली आपको एक हाइपर प्लेन देती है। हाइपर प्लेन क्या है, एक ऐसा सेपरेटर हाइपर प्लेन आपको देती है support vector machine, hyper plane आपको देती है which can actually help you to separate separate things based on the boundaries. मतलब ये कि एक ऐसा हाइपरप्लेन, हाइपरप्लेन क्या होगा, अगर हम टू डी स्पेस की बात करें तो ये एक लाइन होगी। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक ऐसी लाइन ड्रॉ करूँ जिससे मुझे येलो और रेड सेपरेट हो जाएं, तो मैं क्या करूँगा, जहाँ पे दोनों की सेपरेशन है वहाँ से स्टार्ट करता हूँ, समथिंग लाइक this. ये आ गया जनाब, ये मैं जा रहा हूँ इस तरीके से, और यहाँ से आप अगर देखें तो मेरे पास येलो सेपरेट हो गए हैं और मेरे पास जो है जो रेड है वो सेपरेट हो गया। अगर इसको और भी मद्देनज़र रखें तो we can do also like this कि ये मेरे पास एक हाइपर प्लेन बन रहा है एंड ये जनाब हाइपर प्लेन बन गया सिंपली, जिसने रेड और येलो को सेपरेट कर दिया। और अगर आप गौर करें तो ये मैंने यहाँ से स्टार्ट किया, इस डायरेक्शन में जाता रहा, इस डायरेक्शन में जाता रहा, जाते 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 ये मेरे पास इस तरीके से एक प्लेन आ गया। और अगर टू डी स्पेस की बात करें तो एक सिंपल लाइन जो दो चीज़ों को सेपरेट कर रही है, this is called an hyper hyperplane, ठीक है। थ्री डी स्पेस के अंदर एक प्लेन होगा। मैं आपको मिसाल देता हूँ, आप क्या करें, आपके पास अक्सर औकात आपको पता है कि दो चीज़ों में सेपरेशन करने के लिए आप एक कार्ड रख देते हैं। मैं इसकी मिसाल आपको ऐसे देता हूँ, कभी आप किराना स्टोर पे जाएं, किराना स्टोर पे जाके यानी कि जो शॉप होती है जहाँ से आप चावल वगैरह ख़रीदते हैं, आपने देखा होगा जो दालों वाला सेक्शन है ना, सारी दालें एक बड़े डब्बे में होती हैं लेकिन वो मिक्स नहीं हो रही होती। क्यों? उसने बीच में सेपरेटर लगाए होते हैं, ठीक है। वो सेपरेटर क्या है, वो एक दीवार हो सकती है, it could be anything जो एक चीज़ को दूसरी चीज़ से सेपरेट कर रही होती है। So you can consider that a kind of hyperplane. लेकिन वो ज़ाहिर बात है एक कार्ड होगा या वो एक लकड़ी की एक क्या उसे बोलते हैं चपटी होगी चीज़, जिसको वो उसके अंदर सेपरेशन के तौर पे लगाते हैं। इसकी एक और मिसाल मैं आपको बता देता हूँ। अक्सर औकात अगर आप चीज़ों को सेपरेट करने के लिए बीच में सेपरेटर कोई रखते हैं, उसको भी हम हाइपरप्लेन बोलते हैं। से फॉर एग्जांपल आप अक्सर औकात यूज़ करते होंगे काइंड ऑफ, अगर आप कुरान मजीद पढ़ रहे हैं तो आपको पता है कि आपके पास एक नालाइन पाक होता है या सेपरेटर होता है कागज़ का बना हुआ। अगर आप बुक पढ़ रहे हैं तो आप जब भी उसे ओपन करें आपको पता होगा मैं यहाँ पे इस पेज पे था, तो वो सेपरेशन जो हम यूज़ करते हैं टू सेपरेट the pages वो हमारे पास आ जाता है। And there are many other examples जो रियल लाइफ में हमारे पास हाइपर प्लेन की आती हैं। But things to be noted कि हमारे पास टू डी प्लेन के अंदर कुछ इस तरीके से सेपरेशन होती है। अब सिर्फ सेपरेशन ही नहीं हमारे पास होती, सेपरेशन के अलावा हमारे पास ये जो लाइन बनती है ना, ये किन पॉइंट्स की बेस पे बनती है? उन पॉइंट्स की बेस पे बनती है जो इस लाइन के लास्ट वाले करीबी पॉइंट है। यानी कि ये पॉइंट इसको अपनी तरफ खींचते हैं और दूसरे जो सॉरी ये पॉइंट इसको अपनी तरफ से थोड़ा सा दूर भेजते हैं, ये वाले अपनी तरफ से दूर भेजते हैं। तो आप ये समझें कि ये लाइन बेचारी बीच में फंसी हुई है, तो ये एक ऐसा स्पॉट तलाश करती है कि ये येलो पॉइंट भी खुश रहे और रेड पॉइंट भी खुश रहे। तो ये वो वाली बाउंड्री वॉल होती है जिससे ये दोनों पॉइंट्स आपस में खुश रहते हैं, जो करीबी पॉइंट्स हैं, ये वाले ये वाले भी, ये वाले भी। सो, इनका डिस्टेंस आपस में तकरीबन सेम रहना ज़रूरी है, अदरवाइज ये हाइपर प्लेन का मकसद जो है वो फोत हो जाता है। So this is one assumption जो हमें पता होनी चाहिए कि जो लास्ट वाले पॉइंट होते हैं इनकी बेस पे आपका हाइपर प्लेन जो है वो डिसाइड होता है, और यही पॉइंट जो है डिसाइड करते हैं कि ये लाइन किस जगह पे बननी है। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं। मैं आपको हाइपर प्लेन से भी आगे आहिस्ता आहिस्ता लेके जाता हूँ and then we will see कि support vector machine किस तरीके से काम करती हैं। अगर support vector machine का नाम लिया जाए तो अक्सर औकात इसको S V M बोला जाता है। ठीक है, मैंने आपको पहले भी बताया। And these support vector machines are S V Ms भी इसे बोला जा सकता है, और support vector machines जो हैं ये यूज़ होती हैं तीन किस्म के टास्क के लिए। पहली तो आपको मैंने बता दिया क्लासिफिकेशन के लिए। सेकंड मैं आपको बताता हूं कि आप इससे रिग्रेशन के टास्क भी कर सकते हैं। थर्ड, आप इससे आउटलायर डिटेक्शन भी कर सकते हैं, आउटलायर डिटेक्शन। ठीक हो गया। अब ये तीन टास्क हैं जो hyperplanes जो हैं परफॉर्म कर सकते हैं, यानी कि support vector machines mostly used for classification. ठीक है, रिग्रेशन के कुछ प्रॉब्लम के लिए यूज़ होता है और आउटलायर डिटेक्शन के लिए भी बहुत कम यूज़ होता है। मोस्टली ये क्लासिफिकेशन के लिए यूज़ होता है, बट you should know कि क्लासिफिकेशन के अंदर hyperplanes जो हैं वो बड़ा किरदार अदा करते हैं, जो अभी मैं आपको बता के हटा हूँ। तो हमारे पास जो हैं हाइपर प्लेन जो है ये कितनी किस्म के होते हैं और आ, हमारे पास जो support vector machine है इनकी कितनी टाइप्स हैं और किस तरीके से हम इनको देखेंगे। Let me show you one example here. जब हम support vector machine को डिस्कस करते हैं तो हमारे पास इनको चार हिस्सों में डिवाइड किया जाता है। ठीक है, सबसे पहला हिस्सा इनका होता है जनाब support vector machines या सपोर्ट वेक्टर क्लासीफायर जिसे हम बोलते हैं। मैं यहाँ पे एक बात बताना भूल गया, अगर हम S V M को क्लासिफिकेशन के लिए यूज़ करेंगे तो इसको अक्सर औकात एस वी सी लिखा जाता है, रिग्रेशन के लिए यूज़ करेंगे तो इसको एस वी आर लिखा जाता है। ठीक है, सो आउटलायर डिटेक्शन के लिए आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। इस वजह से यहाँ पे इसे एस वी सी लिखा गया विद लीनियर कर्नल। अगर आप गौर करें कर्नल क्या है, बेसिकली एक ऐसी लाइन की डायरेक्शन आप कह सकते हैं या लाइन की शेप आप कह सकते हैं which you can define in different ways. For example अगर लीनियर कर्नल की बात करें तो कर्नल हमारे पास क्या करता है, बेसिकली ये सेपरेट कर रहा है चीज़ों को। अगर लीनियर है तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल लाइन लगेगी सीधी, यानी कि आप इस लाइन को गोल नहीं कर सकते, you have to go straight, और लाइन सीधी होती है। ठीक है, और ये लाइंस क्या करती हैं, आपके डेटा को क्लासीफाई करने में हेल्प करती हैं। Second one is linear S V C, ये भी लीनियर कर्नल ही होता है, लेकिन इसके अंदर आप देख सकते हैं कि लाइंस जो हैं ये थोड़ी सी फासले पे होंगी and it it it's little bit more accurate. But अगर आप लीनियर एस वी सी की बात करें या लीनियर कर्नल की बात करें, so support vector classifier with linear kernel and linear S V C आपके पास लीनियर कर्नल जो है, ये दोनों लीनियर कर्नल को ही यूज़ करते हैं, यानी कि ये दोनों चीज़ें सेम एक लाइन की बेस पे आपको सेपरेट करके देंगी, ठीक है, जो मैंने अभी आपको दालों की एग्जांपल बताई थी। Then आपके पास आता है आर बी एफ कर्नल और दूसरा आपके पास आता है पोलिनोमियल कर्नल, ठीक है। तीन किस्म के कर्नल होते हैं, ठीक है। जो आपके पास आर बी एफ है या जो पोलिनोमियल है, ये डिपेंड करता है कि आपने उनको किस तरीके से यूज़ करना है। तो हमारे पास जो सेपरेशन लाइन है वो तीन किस्म की लग सकती हैं। एक तो वो लाइन है जो बिल्कुल स्ट्रेट है, से फॉर एग्जांपल ये मेरे पास येलो पॉइंट है, ये वाला yellow, and this one is green point और ग्रीन पॉइंट। आपने इनको सेपरेट करना है, सिंपली डायरेक्ट लाइन लगा दें, तो ये हो गया जनाब आपका लीनियर कर्नल, राइट। अगर आप कुछ इस तरीके से लाइन लगाना चाहें जो गोल मोल हो, से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आपको एक मिसाल दिखाता हूँ। ये मेरे पास जनाब ग्रीन कलर हो गए और यहाँ पे मैं लगा देता हूँ रेड, ये मेरे पास रेड हो गए, एंड then यहाँ पे अगर मैं ब्लू लगा दूँ तो ये मेरे पास ब्लू हो गए, ठीक है। यहाँ पे भी मैं ले आता हूँ। तो अगर आप मैं इनको सेपरेट करना चाहूँ, so I can separate them using this kind of goal mole shape, ठीक है। और ये जितनी गोल होगी, जिस तरीके से होगी, we can have a look on that. और ये इसके लिए हम आर बी एफ kernels को यूज़ करते हैं, ठीक है। ये सेकंड टाइप है सपोर्ट vector classification के अंदर। Third one is polynomial. Polynomial अगर आपको नहीं पता तो सिंगल डिग्री पोलिनोमियल क्या होता है, डबल डिग्री क्या होता है, थर्ड डिग्री क्या होता है, you should know about that. आप इसको स्टडी कर सकते हैं। पोलिनोमियल होता क्या है, बेसिकली मैं आपको सिंपली ये बता देता हूँ कि आपकी जो लाइन है वो कितनी, किस तरीके से ऐसे नीचे आ रही है, ठीक है। फिर अगर ये लाइन ऐसे ऊपर जाके फिर नीचे आ रही है तो किस तरीके से आ रही है। सो, इनके ऊपर हम डिस्कस करेंगे, but for now support vector machine with polynomials, you can actually have an idea about this कि यहाँ पे पोलिनोमियल डिग्रीज को यूज़ करके आप चेक करते हैं कि आपका क्लासिफिकेशन किस तरीके से हो रही है, ठीक है। सो आर बी एफ जो होता है हमारे पास, उसको भी हम यूज़ कर सकते हैं, और हमारे पास जो support vector machine की लीनियर कर्नल्स हैं हम उन्हें भी यूज़ कर सकते हैं। And there are many other types as well जिनको हम यूटिलाइज करके अपना support vector machine का काम जो है वो कर सकते हैं, राइट। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब आर बी एफ है क्या? अगर आप आर बी एफ पे गौर करें तो हम इसको बोलते हैं R B F radial radial basis function, right. Radial basis function क्या होता है? जब आपकी लाइन रेडियल बेसिस पे चल रही होती है, ठीक है, यानी कि गुलाई बना के एक प्रॉपर आपको कुछ इस तरीके से शेडेड रीजन, अगर आप गौर करें तो ये पत्तियों की फॉर्मेट जो आपके पास बन रही है, आप इसको समझ सकते हैं कि ये रेडियल बेसिस फंक्शन की बेस पे हमारे पास बन रही है, ठीक है। सो रेडियल बेसिस फंक्शन हमें इस तरीके से समझ आता है। अब यहाँ पे आपको जाते जाते एक और मिसाल मैं पहले दिखा दूँ, फिर हम इस पर बात करते हैं। और उसके लिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट्स मैं समझा देता हूँ। अगर आपके पास इस तरीके से एक्स वाई चल रहा है, ठीक है, और आपकी जो लाइन है वो यहाँ से सीधी ऐसे मूव करे आगे को, राइट, तो इसको हम ज़ीरो डिग्री का कांस्टेंट फंक्शन बोलते हैं कि इसकी कोई डिग्री नहीं है यहाँ पे, it can be straight from here to here. अगर यही लाइन आपकी कुछ इस तरीके से मूव करे तो इसको हम बोलते हैं one degree linear function, linear function for degree one इसको बोल सकते हैं। इसकी डिग्री जो है वन है ग्रीन वाले की, ठीक है। और अगर आप क्वाड्रेटिक फंक्शन को देखें तो वो कुछ इस तरीके से आपके पास होता है एक्स और वाई के ऊपर। और अगर मैं इसको सीधा इस तरीके से ड्रा करूं सो इसकी डिग्री हमारे पास आ जाती है टू, डिग्री टू, ठीक है। और इसी तरीके से अगर आप degree three, degree four and degree five बनाना चाहें, so you will have something like this. यहाँ से ये डिग्री टू है हमारे पास, ठीक है। हमने क्या किया है, यहाँ से डिग्री टू अगर मैं बनाऊं समथिंग लाइक this, ये डिग्री टू हमारे पास बन गई है। एक डिग्री इसके अंदर और हम जोड़ेंगे तो ये डिग्री थ्री हो जाएगी, ठीक है। सो इस तरीके से आप डिग्री थ्री को ड्रॉ कर सकते हैं, which is a kind of cubical cubic function, not cubical, cubic function, ठीक है। और इसी तरीके से अगर आप फोर को बनाना चाहें तो आपके पास कुछ इस तरीके से बन सकती है, समथिंग लाइक डब्ल्यू की तरह, ठीक है। आप चेक करें एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री एंड चार डिग्री, ठीक है। डिग्रीज क्या होती हैं मैं आपको समझाता हूँ और आपको इससे पोलिनोमियल फंक्शन जो है उसकी भी समझ आ जाएगी। अगर आप पाँच डिग्री करेंगे तो इससे इंक्रीज़ कर जाएगा। सो वन डिग्री का मतलब यह है कि आपने एक लाइन लगा दी और सिंपल लाइन ने सेपरेट कर दिया चीज़ों को। तो यहाँ पे अगर चेक करें, आपको मैंने जो एग्जांपल दिखाई है, अगर आप यहाँ पे गौर करें एक सिंपल लाइन लगी and that was enough for that, ठीक है। फिर हमने रेडियल बेसिस फंक्शन को यूज़ किया, that's another story. लेकिन अगर पॉलिनोमियल डिग्री थ्री की बात करें तो हमारे पास किस तरीके से लाइन बनेंगे, अगर आप गौर करें तो ये हमारे पास इस जगह पे अगर गौर की जाए तो डिग्री थ्री क्या होगी, हमारे पास एक लाइन ऐसे बनी समथिंग लाइक this, फिर एक ऐसे डबल डिग्री आ गई हमारे पास, ठीक है। सो, इस वजह से जब आप डिग्रीज डिफरेंट किस्म के यूज़ करेंगे आपको सेपरेशन में वहाँ पे हेल्प मिलेगी। सो, आपने क्या करना है, आप polynomial degree one, degree two, degree three जितने भी आपके पास फंक्शन बनते हैं आपने चेक करना है कि किस तरीके से आप उनको यूज़ कर सकते हैं by using different kind of parameters. अब मैं आपको उसी साइड पे लेके जा रहा हूँ कि हमारे पास ये जब क्लासिफिकेशन के तीन रूल्स आ जाते हैं तो ये हमें किस तरीके से क्लासीफाई करने के लिए हेल्प करेंगे। But even before that polynomial जो है, ज़ाहिर बात है जब हम यूज़ करेंगे तो आपको और भी क्लियर हो जाएगा। For now I am moving ahead और आपको एप्लीकेशन का बता देता हूँ कि हमारे पास जो एप्लीकेशंस हैं svm की कहाँ कहाँ पे होंगी। एप्लीकेशंस एप्लीकेशंस अगर एप्लीकेशंस की बात की जाए तो सबसे पहले जनाब आपका टास्क जो है svm use होता है इमेज क्लासिफिकेशन में, image classification. Number two number two आपका होगा टेक्स्ट एंड हाइपर टेक्स्ट जो कैटेगराइजेशन है, यानी कि कैटेगराइजेशन का मतलब क्या होगा, क्लासिफिकेशन ही हो गया लेकिन फॉर टेक्स्ट, इसको हम कैटेगराइजेशन बोलते हैं। टेक्स्ट को कैटेगराइज करने में, यानी कि ईमेल्स वगैरह को क्लासीफाई करने में, ठीक है। फिर आप अगर बायोइन्फॉर्मेटिक्स पढ़ रहे हैं तो प्रोटीन क्लासिफिकेशन के लिए भी svm यूज़ होता है, प्रोटीन क्लासिफिकेशन, क्योंकि एक रिफाइंड लाइन होती है ना दो चीज़ों में जो मर्ज कर रही होती है, उसको ये डिटेक्ट कर देता है। फिर अगर हैंड राइटन हैंड राइटिंग को आपने डिस्टिंग्विश करना है, you can also use this. तो क्लासिफिकेशन के जितने टास्क हैं वो भी आप कर सकते हैं, रिग्रेशन के भी कर सकते हैं, but as I told you before आप जो हैं क्लासिफिकेशन के लिए इसे ज़्यादा यूज़ करते हैं। अब मुझे एक बात बताएं, यहाँ पे आपको अभी क्लियर हो जाएगी जो मैं बात आपसे पूछने जा रहा हूँ। support vector machine सिर्फ लीनियर डेटा पे ही नहीं लगती, it can also be applied on non linear data, something like this, something like this. तो हम कह सकते हैं कि linear plus non linear data के ऊपर we can apply support vector machines, ठीक है। So linear plus non linear data, इसके ऊपर हम support vector machine को अप्लाई कर सकते हैं। Support vector machines की आपको समझ आ गई होगी क्या होती हैं, किस तरीके से हमारे पास जो support vector machine है काम करती हैं, कैसे हमारे पास हाइपर प्लेन एक आता है और हम चीज़ों को किस तरीके से मेंटेन कर सकते हैं। और हमारे पास there are many other basically mathematical formulas जो हम इसमें स्टडी करेंगे, लेकिन हमें जो चीज़ समझनी है वो ये है कि हमारे पास जब इस तरीके से support vector machine बन रही होती है तो दो तीन आइटम्स जो है हमें याद रखनी है। पहली हमारे पास है जनाब हाइपर प्लेन, सेकंड हमारे पास है आपका जनाब support vectors, and third one is आपके जनाब margins. ये तीन ऐसी चीज़ें हैं जो आपको फर्दर डिटेल में समझने के लिए हेल्प आउट करेंगी कि support vector machines होती क्या हैं, और एस वी एम्स को जब हम डिस्कस कर एस वी एम को जब हम डिस्कस कर रहे होते हैं तो हाइपर प्लेन कैसे बनता है, support vectors क्या होते हैं और हमारे पास मार्जिन क्या होता है। ठीक है, अब ये तीनों चीज़ें मैं अभी आपको समझाता हूँ कि किस तरीके से हमारे पास ये एक लाइन बनती है। Just give me one second. यहाँ पे अगर आप गौर करें इस एक डायग्राम के ऊपर which is appearing here, यहाँ पे अगर गौर करें तो हमारे पास जो मैंने आपको पॉइंट्स बताए थे, आपका कोई भी डेटा है, ये प्लस वाला डेटा है ऊपर वाला, ठीक है, प्लस का मतलब है यहाँ पे प्लस वाली कोई क्लास पड़ी हुई है, यहाँ पे नेगेटिव वाली है, ठीक है। तो होता क्या है, जो लास्ट वाली लाइन होती है ना, जिसे हम बाउंड्री वॉल बोलते हैं या आप कह सकते हैं कि front line, front line of that data point, उनके लास्ट वाले पॉइंट्स को हम बोलते हैं support vectors, ठीक है, यानी कि ऐसे पॉइंट्स जो वेक्टर को सपोर्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। और दूसरी साइड से अगर देखा जाए तो प्लस वाले लाइन की बाउंड्री वॉल पे, यानी कि लास्ट पे जो पॉइंट्स बचे हैं वो एक भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, ज़्यादा भी हो सकते हैं, इनको हम दूसरी क्लास के support vectors बोलते हैं, ठीक है। इस support vectors की जो एक लाइन होती है, यानी कि लास्ट वाली front line of one class, यानी कि अगर मैं यहाँ पे ग्रीन पॉइंट्स ऐसे ड्रॉ करूँ और यहाँ पे मेरे पास दूसरे हैं जी रेड पॉइंट्स, और ये पीछे पूरा मजमा लगा हुआ है रेड पॉइंट्स का, और यहाँ पे पूरा मजमा लगा हुआ है ग्रीन पॉइंट्स का। लेकिन जो फ्रंट लाइन वाले शहजादे हैं ये वाले, इनको हम बोलते हैं support vectors. और आप इनकी एक लाइन एक माइंड में ड्रॉ होती है और सेकंड लाइन ये वाली है जो इन क्लास की है। से फॉर एग्जांपल ये वाला एक कंट्री है, ये वाला दूसरा कंट्री है, और ये इनका बॉर्डर है सेंटर में, लेकिन बॉर्डर से थोड़े थोड़े दूर उन्होंने फौजी इकट्ठे खड़े किए होते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये फौजी समझ लें, इस कंट्री के फौजी हैं, ये दूसरी कंट्री के, यानी कि फ्रंट लाइन पे जो खड़े हुए हैं। अब आपको भी पता है कि बॉर्डर के बिल्कुल ऊपर नहीं होते फौजी, बॉर्डर से थोड़ा सा पीछे होते हैं, ठीक है। अब एक ऐसी सेंटर में लाइन ड्रॉ करना जो इन दोनों फौजियों को या इन दोनों कंट्रीज़ को या इन दोनों डेटा पॉइंट्स को खुश रखे, उसको हम बोलते हैं हाइपरप्लेन, ठीक है। और यहाँ से भी उतना ही डिस्टेंस होता है जितना दूसरी साइड से है। एंड इन दोनों के दरमियान यहाँ से लेके यहाँ तक जो डिस्टेंस होता है इसको हम बोलते हैं मार्जिन, ठीक है। अब आपको समझ आएगी चीज़ों की। Now you can understand कि सेपरेटिंग हाइपरप्लेन आपका सेंटर में है, ये वाले support vectors हैं और इनकी लाइन होती है support vectors की, और उन दोनों लाइनों के दरमियान में एक लाइन होती है जिसको हम हाइपरप्लेन बोलते हैं, ठीक है। और ये इन दोनों का मार्जिन होता है जो एक क्लास से दूसरी क्लास के दरमियान में होता है। अगर आप थ्री डी की बात करें तो आपके पास जो थ्री डी के अंदर हाइपरप्लेन बनता है that works in a different way, और उस हाइपरप्लेन को हम कुछ इस तरीके से व्यू कर सकते हैं। यहाँ पे तो लाइन आ गई थी ना, अब अगर थ्री डी के अंदर हम बात करेंगे तो हम हाइपरप्लेन को कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, समथिंग लाइक this. अगर आप गौर करें ब्लू पॉइंट्स नीचे हैं, ऊपर रेड वाले हैं, सेंटर में एक पेपर की शीट की तरह एक प्लेन दिया हुआ है, ठीक है। और ये प्लेन इसी तरीके से आप ऐसे समझें कि ये छोटे भाई हैं, ठीक है, उनका रूम है, ब्लू चीज़ें उनकी हैं, ये बड़ा भाई है कोई, ये उसका रूम है और रेड चीज़ें उनकी हैं, और ये दोनों रूम्स के सेंटर में एक दीवार है, ठीक है, इन दोनों रूम को जो सेपरेट कर रही है, which is a kind of hyperplane in three D space. और इसी तरीके से जब आपकी स्पेस स्पेस बढ़ती जाएगी आपके hyperplanes की जो शेप है वो भी बढ़ती जाएगी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से आपके पास hyperplanes बनते हैं and how you can define the support vectors, right. Okay, support vector machines के अंदर कुछ और भी मालूमात ज़रूरी हैं जो अभी हम देखने वाले हैं और इनको किस तरीके से हम अप्लाई करते हैं इन पाइथन, वो हम अभी अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर देखते हैं। फिर मैं आपको इसकी मैथमेटिकल फॉर्मेशन की तरफ लेके जाता हूँ।